बाला घट विधान सभा की लाल बर्रत जन्पद अंतरगत आने वाली सततर पंचायतों में से सतर पंचायतों के 510 गरीब श्रमिक परिवारों की बेटियों को दो वर्ष बाद भी विवास सहायता योजना की 2,60,10,000 रुपयों की सहायता राशिन नहीं दी जा रही है इस पूरे मामले को लेकर मैं दस्तावेच वैन गंगा मजदूर यूनियन के प्रदेश अध्यक्ष विशाल बिसेन ने एक प्रेस्वारता आयोजित कर बाला घाट विधायक एवं पिछड़ा वर्ग कल्यान आयोग के अध्यक्ष गौरी शंकर बिसेन पर गंभी रारोप अधिकारियों ने या राशी दबा कर रखी है उन्होंने कहा कि विधायक विसेन अपनी पुत्री को विधायक बनाने इस तरह के भी हतकंडे अपना रहे हैं जिससे गरीब परिवार बेहत परेशान है परिवार ऐसे हैं 510 बच्चियां ऐसी है जिनके आव विवाव शायसन की योजना अंत्रगत श्रमिक कार्ड़ से लाब मिलता है उसके तरह हुआ और उनके विवाव को दो-दो साल हो चुके हैं और आज तक के उन बच्चियों को उनकी जवार का उनकी परिवार के विवार और लिवारे विवारे पता श्राधी करने के लिवारर कर लिए अरफीशायत होती था कि आसा मिले मिली फ्रमानित शुκι है और इसमें इसपश उस उपर लिखा हुआ है सुची में कि मद्ध्यप्रदेश के पिछड़ा वर्ग कल्यान आयों कि गलक से कल्यान करने के लायों बनाया गया जिनके लिए उसके अद्धेक्ष यहां की विदाहयक लंबे समय से विदाहयक चांशत की रहा है उपर शेतर कि 510 परिवारों की बच्चीयों की वीटियों को उनके विवां की साय था खाकराल aún मैं जब इंक परिवारों से मिला भोर कि इन परीवारों कहना है कि बहुए हं कई चक्कर काट चुके हैं जनपत कर रही हमेने कीएमा परिवार कि यहां हर गाहों से पांच सत परिवार हैं विदायक पास और विदायक जी ने बहुत ही अटपटी सी बात पर चाहता हो की पूरा मीजियाज बात को जो है गहर से सुने और जंताव सुनाए भी विदायक का यह आया कि मेरी बेटी चुनाओ लड़ रही है पहले मेरी बेटी को चुनाओ जिताओ उसके बाद तुम्हारी बेटीयों का पैसा मिलेगा तो क्या मैं कूछना चाहता हूं कि क्या ऐसे व्यक्ति को बालावाटी को बने देने का जिकार है क्या और वह कौर होता है परिवारों मजदूरों को बोलने वाला कि मेरी बेटी को चुनाओ दीता हो तम मैं तुमारी बेटीओं के शाधी के पैसा दूना इस कारण से मुझे बात आप लोगे सामने रखनी पड़ी यह जो है वालाण विदाय की नाकामी है निकम्मापन है और कई ना कई प्रसासनी व्यौस्ता पर जो उन्हें खामी बनाके रखी प्रसासनी उपर जो उन्हें दबाव बनाके रखाए कि किसी इत्मिलई को कोई अधिकाराजी आस्तरी पैसा ने बिला यह प्रापने गव्या के सभी साथियों से असर्द करता हूँ इस मामले को जनता के सामने लाएं प्रशासन से सवाल करें और यहां कि छेत्री विदायक से सवाल करें इस तरीगी पडांग बात जनता से कैसे करें भी आपने प्रसासन अधिकारी जो है अधिकारी डूप से कुछ बोलने को तयार नहीं है प्रशासनिक अधिकारी टाल मोटोली अला जवाब जेते हैं उनके जवाब में यह इस पस्ट बात आती कि विदायक मुद्य का दवाव है कि जब तक मैं ना कहूं तब तक राशी जारी न की जाए और य प्रशासन से सवाल करो तो वह कहता है कि शाब विदायक दवाव है वरिश्च विदायक है पूर मंत्री है आयोक अध्यक्ष है दवाव मना करके हमें सुननी पड़ती और आप भी तो देख रहे हैं इस तरी के बालाव विदान सपाम में प्रशासन काम कर रहा है ऐसा लग क सब्सक्राइब करें तो यह जो प्रक्रण लंबित है यह कमलनात के दौरान वाले प्रक्रण है या सुरू वाले भी प्रक्रण है बीच में 15 मेले के सरकार बदली थी उस सरकार ने शायत राशी 25,000 से वड़ाकर इंकाम हजार कर दी थी यह प्रक्रण 2021 के सरकार के बदलने के बाद जब यह नहीं सरकार आई वर्तवान सरकार चल रही है इसी सरकार के समय की शाधिया इस सरकार की समय की मामले और वर्तवान सरकार ने इसकी राशी में कुछ संसुदन नहीं किया है यह छेत्री मामला है तो यह सरकार का इसमें जरूर इंवालमेंट तो उसके पीछे भी कारण आपको यही दिखाई देगा जो मैंने आपके सामने आज रखा है आर्नाइन भारत बाला घाट से ब्यूरो भासकर भार्द्वाज